नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका Sarkari job sangam यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप एसएससी के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कैसे कर पाएंगे। जब भी एसएससी की कोई वैकेंसी आती है, सबसे पहले उसमें आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है, तब उसके बाद में जो भी वैकेंसी आई रहती है उसके लिए आपको अप्लाई करना होता है। तो इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि आपको रजिस्ट्रेशन कैसे कर लेना, क्योंकि रजिस्ट्रेशन आपको एक ही बार करना है। एक बार अगर आप रजिस्ट्रेशन करके उसका यूजर नेम और पासवर्ड अपने पास सेव करके रख लेते हैं तो फ्यूचर में आने वाली एसएससी की कोई भी वैकेंसी हो, चाहे वो एसएससी सीजीएल हो, चाहे वो एसएससी सीएचएसएल हो, एमटीएस हो, जीडी हो, या फिर एसएससी की तरफ से जो दिल्ली पुलिस की वैकेंसी आती है, किसी भी वैकेंसी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो बस वही यूजर नेम और पासवर्ड डाल के डायरेक्ट अप्लाई आप कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, इसका पूरा प्रोसेस जो है हम आपको शुरू से लाइव करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है कि गूगल खोल लेना है और सर्च बार में जो है आपको टाइप कर देना है S S C dot N I C dot in. इस प्रकार से आप टाइप करेंगे S S C dot N I C dot in, उसके बाद में सर्च करा देना है। ठीक, जैसे आप सर्च कराएंगे यहाँ पे देख सकते हैं staff selection commission government of India, यानी कि एसएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल के आ जाएगी। डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक भी डाल दूंगा, आप डायरेक्ट वहां से भी क्लिक करके आ सकते हैं। अब यहाँ पे आने के बाद में यहीं पे मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे मान लीजिए आपने कोई भी फॉर्म अप्लाई किया था और एसएससी में आपका रजिस्ट्रेशन है, तो आप अपना वही यूजर नेम पासवर्ड डालिए और उसके बाद कैप्चा कोड डाल के लॉगिन पे क्लिक करिए और जिस भी वैकेंसी के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं कर सकते हैं। लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम एसएससी का अभी तक कोई भी फॉर्म नहीं भरे हैं, फर्स्ट टाइम आए हैं और एसएससी के पोर्टल पर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले रजिस्टर नाउ के ऊपर क्लिक करना है। ठीक, आपके सामने कुछ इस प्रकार से रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है आपके सामने खुल के आ जाएगा और जो कि तीन स्टेप में कंप्लीट होगा, बहुत ही इजी है। यहाँ पे देख सकते हैं आप कैसे फिल करना, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको बेसिक डिटेल्स फिल करनी होगी। यहाँ पे पूछ रहा है do you have आधार, क्या आपके पास आधार है? अगर आपके पास आधार है तो यहाँ पे यस करिएगा, नहीं है तो नो करिएगा। अगर आप नो करते हैं तो यहाँ पे टाइप ऑफ आईडी में यहाँ से आपको कोई दूसरा एक डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि ड्राइविंग लाइसेंस, या फिर जो है यहाँ पे देख सकते हैं एम्प्लॉयर आईडी, या फिर जो है यहाँ पे पैन कार्ड, पासपोर्ट, या फिर स्कूल कॉलेज आईडी कार्ड, या फिर वोटर आईडी कार्ड, इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट आपको सेलेक्ट करना होगा। लेकिन सभी के पास अधिकतर आधार कार्ड अब इस समय में होता है, तो आपको यहाँ पे यस कर देना अगर आपके पास आधार कार्ड है तब। उसके बाद में यहाँ पे आधार नंबर में यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डाल देना है। वेरीफाई आधार नंबर में यहाँ पे दोबारा से आपको अपना आधार नंबर डाल देना है। ठीक, उसके बाद नीचे जाएंगे, अब यहाँ पे आपको नेम में यहाँ पे आपको अपना नाम डाल देना है। वेरीफाई नाम में आपको यहाँ पे अपना नाम दोबारा से डाल देना है, ठीक, जिसके नाम से आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। उसके बाद में यहाँ पे दिया है have you ever change name, अगर आपने अपना नाम चेंज किया है तो यहाँ पे यस करेंगे, अगर नहीं किया है तो आपको सिंपल सा नो कर देना है, कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद नीचे जाएंगे, फादर नेम में यहाँ पे आपको अपने पिता का नाम डालना है। वेरीफाई फादर्स नेम में दोबारा से अपने पिता का नाम यहाँ पे डाल देना है। और ध्यान दीजिएगा कि ये सारी डिटेल, नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जन्म तिथि, सब जो है आपको हाई स्कूल की सर्टिफिकेट से ही आपको डालना है।
उसके बाद में नीचे जाएंगे तो यहाँ पे मदर्स नेम दिया गया है, दोबारा से आप यहाँ पे mother's name verify mother's name में दोबारा से डाल देंगे। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है, वेरीफाई डेट ऑफ बर्थ में दोबारा से यहाँ पे आपको डाल देना है। फिर नीचे जाएंगे तो यहाँ पे matriculation tenth class examination detail यहाँ पे देना है। एजुकेशनल बोर्ड यानी कि जहाँ से भी आपने टेंथ की जिस बोर्ड से की है आपको यहाँ पे क्लिक करना है, उस बोर्ड का नाम यहाँ पे सभी बोर्ड के नाम दिए गए हैं, आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक। उसके बाद में वेरीफाई एजुकेशन बोर्ड में दोबारा से वही बोर्ड का नाम यहाँ पे फिर से सेलेक्ट कर लेना है। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे डिटेल जो है दो दो बार भरना होता है। उसके बाद में यहाँ पे रोल नंबर, आपको हाई स्कूल का रोल नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है, वेरीफाई रोल नंबर में दोबारा से डाल देना है। ईयर ऑफ पासिंग, आपने हाई स्कूल का पास किया था तो यहाँ पे पासिंग ईयर आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में वेरीफाई आप यानी कि ईयर में आपको दोबारा से पासिंग ईयर यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। आपका जेंडर मेल है फीमेल यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में नीचे फिर से वेरीफाई कर देंगे, ठीक। लेवल ऑफ एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपकी जो मैक्सिमम हायर क्वालिफिकेशन है आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। मैट्रिकुलेशन अगर टेंथ पास है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ट्वेल्थ है तो यहाँ पे, डिप्लोमा है या ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन है, पीएचडी है, जो भी आपकी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन है आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आपका टेन प्लस टू है तो यहाँ पे इसे क्लिक कर लीजिए, ठीक। Mobile नंबर यहाँ पे डाल देना है, वेरीफाई Mobile नंबर में दोबारा से डाल देना है, ईमेल आईडी यहाँ पे डाल देना है और वेरीफाई ईमेल आईडी में यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी दोबारा से डाल देना है और स्टेट यूटी आप परमानेंट एड्रेस यहाँ पे आपको अपने स्टेट का नाम, अपना राज्य यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में सेव के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। जैसे आप सेव के ऊपर क्लिक करेंगे इस प्रकार से आपके सामने आएगा कि please confirm your mobile number and email ID before submitting the form, यानी फॉर्म सबमिट करने से पहले आपको एक बार अपना Mobile नंबर और ईमेल आईडी वेरीफाई कर लेना है, सही है कि नहीं। उसके बाद में आपको कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं बता रहा है कि बेसिक डिटेल are save, आपकी बेसिक डिटेल सेव हो गई और ये जो है आपको चौदह दिन के अंदर में आपको अपना पूरा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है। अगर मान लीजिए यहीं पे आप छोड़ देते हैं तो ये जो है चौदह दिन बाद अपने आप ही डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम अभी तुरंत जो है कंप्लीट करने वाले हैं, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लोज कर देना है, ठीक। तो यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर आपका यहाँ पे आ चुका है, हम यहाँ से इसे ओके कर देते हैं, ठीक। अब आपको क्या करना है कि आपके Mobile नंबर पर भी जो है रजिस्ट्रेशन नंबर चला गया है और एक पासवर्ड जो है आपके Mobile नंबर पे गया होगा, तो उस पासवर्ड को यहाँ पे डालेंगे, चार अंक का पासवर्ड होगा और रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डाल देना है। तो मैंने कॉपी किया है, मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और पासवर्ड भी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक। डालने के बाद में कैप्चा कोड जो नीचे दिया है, इस कैप्चा कोड को आपको यहाँ पे ऐसे डाल देना है और डालने के बाद में आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। जैसे आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से पेज खुल के आएगा, dear candidate this is your first login, please change your password. तो सबसे पहले आपको पासवर्ड को अगर पहली बार में आप लॉगिन करते हैं तो आपको अपना पासवर्ड यहाँ पे चेंज करना होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ओल्ड पासवर्ड डाल देना है, जो आपके Mobile फ़ोन में आपका ओल्ड पासवर्ड आया हुआ है। तो मैं उस पासवर्ड को यहाँ पे डाल देता हूँ और डालने के बाद में नीचे नया पासवर्ड आपको क्रिएट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे एक नया पासवर्ड जो है बना लेता हूँ। मैंने नया पासवर्ड डाल दिया, यानी कि पहले आपको न्यू पासवर्ड यहाँ पे डालना है और कंफर्म पासवर्ड में वही पासवर्ड आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद में सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक, यहाँ पे देख सकते हैं कि your password has been change successfully, आपको please log in to continue, आपको यहाँ से क्लोज कर देना है। उसके बाद में दोबारा से यहाँ पे आपको अपना यूजर नेम डालना है और पासवर्ड जो आपने रीसेट किया, अभी पासवर्ड नया बनाया, उस वाले पासवर्ड को आपको यहाँ पे डाल देना है। और डालने के बाद में ये कैप्चा जो नीचे दिख रहा है, इस कैप्चा कोड को यहाँ पे डालेंगे और लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड डाल के जो है लॉगिन करेंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज खुल के आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पूरा डिटेल आपका यहाँ पे शो कर रहा है जो आपने भरा था। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट जैसे आप नेक्स्ट करेंगे, अब यहाँ पे दूसरे स्टेप पे आप पहुंच चुके हैं एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल में। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी कैटेगरी, जिस भी कैटेगरी से है, general, E W S, O B C, S C, S T, आपको सेलेक्ट कर लेना है। वेरीफाई कैटेगरी में दोबारा से वही सेलेक्ट कर लेना है। ठीक, तो मैं यहाँ पे जैसे ओ बी सी यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर ले कर, कर दे रहा हूँ। उसके बाद नेशनलिटी में यहाँ आपको आप इंडियन है या सिटीजन ऑफ इंडिया आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना अगर आप इंडिया से हैं। उसके बाद में आइडेंटिफिकेशन मार्क में यहाँ पे आपको आइडेंटिफिकेशन मार्क यानी कि आपके शरीर में कहीं पर भी कटे फटे या फिर कोई तिल का निशान है, कोई घाव का निशान है, तो आप उसे यहाँ पे मेंशन कर देंगे। अगर नहीं है तो आप एन भी डाल सकते हैं। ठीक, उसके बाद में are you a person with ben check mark disability, अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, यानी कि आप जो है दिव्यांग हैं तो आप यस करेंगे, अन्यथा आपको यहाँ पे नो कर देना है। आप यहाँ पे यस करते हैं तो यहाँ पे उसकी टाइप ऑफ डिसेबिलिटी, आपके अंदर किस प्रकार की डिसेबिलिटी है आपको उसे भी सेलेक्ट करना होता है। तो यहाँ पे मैं नो कर देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट नंबर, ये जब आप वहाँ पे यस करेंगे तभी इनेबल होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हाइड हो रखा है, यहाँ पे कुछ नहीं डाल सकते। परमानेंट एड्रेस में आपको यहाँ पे पूरा एड्रेस, विलेज, पोस्ट, डिस्ट्रिक्ट है, पिन कोड के साथ में आप डाल दीजिएगा। उसके बाद में यहाँ से आपको अपने स्टेट का नाम यहाँ सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपको अपने ज़िले का नाम, डिस्ट्रिक्ट, अपने ज़िले का नाम यहाँ से जो भी आपका ज़िला है सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे पिन कोड डालेंगे और यहाँ पे बता रहा है कि is the present address same as permanent address, अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस जो है परमानेंट एड्रेस बिल्कुल सेम है दोनों, तो आपको यहाँ पे यस करना है। फिर नीचे की डिटेल आपको नहीं भरना होगा, सब आपका डिटेल यहाँ पे नीचे भर उठेगा। उसके बाद में उसे सेव कर देना। तो जैसे आप जो है सेव के ऊपर क्लिक करेंगे इस प्रकार आएगा कि additional and contact details are saved successfully. आपको क्या कर देना है, यहाँ से क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद में आपको नीचे यहाँ पे डिक्लेरेशन दिया है, उसके बाद में यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है और उसके बाद में यहाँ पे दिया है फाइनल सम, यानी फाइनल सबमिट का ऑप्शन, तो आपको फाइनल सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक, जैसे आप फाइनल सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे एक ओटीपी डालना होगा, आपकी ईमेल आईडी पर भी ओटीपी चला जाएगा और Mobile नंबर पर भी, तो आप कोई सी भी ओटीपी यहाँ पे एक डाल देंगे, कोई भी एक। तो यहाँ पे मैं Mobile नंबर वाली ओटीपी यहाँ पे डाल देता हूँ और डालने के बाद में आपको ये जो कैप्चा दिया है यहाँ पे इस कैप्चा कोड को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। ठीक, ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे, you have successfully completed your registration.
Your registration number is यहाँ पे दिया गया है और पासवर्ड तो आपने जो रीसेट करके भी बनाया वही पासवर्ड अब आप, आपका हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे क्या कर देना है, ओके कर देना है, ठीक। यहाँ पे आपको ओके के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप, आपका जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पे जितनी भी वैकेंसी आती हैं, जैसे आप लॉगिन करेंगे वहाँ पे यूजर नेम पासवर्ड डाल के, तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी करेंटली जो है कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल यानी टेन प्लस टू की जो सी एच एस एल की वैकेंसी आई है वो यहाँ पे देख सकते हैं वो दी है। उससे पहले यहाँ पे देख सकते हैं सी जी एल की वैकेंसी यहाँ पे दिखाई जा रही है। उसके नीचे आप देखेंगे तो जितनी भी वैकेंसी यानी कि आएंगी सब यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी। मान लीजिए आपको सी एच एस एल का अप्लाई करना है, सिंपल से आपको अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देना है, यहाँ पे अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ से आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में मैंने सिर्फ इतना ही बताया था कि आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, तो रजिस्ट्रेशन का मैंने पूरा प्रोसेस आपको जो है कंप्लीट करके दिखा दिया है और आपका जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है पूरी तरह से जो है कंप्लीट हो चुका है, ठीक।